जो हैं दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है गेट यूर सलूशन में फ्रेंट्स आप सभी के लिए जिन्होंने एससी सेचसल 2019 की एकजाम जो अभी हाली में चल रहे थे जो की एक जुलाई 2019 से एक जारा साथ 2019 तक हुए हैं जिन्होंने भी एकजाम दिया था उनक इसमें जानकारी दी हुए है फ्रेंट्स लेकिन वह हमारे काम की नहीं है इसमें देखे टेंटिटीव डीट फॉर डेकलरेशन ओफ रिजल्ट के बारे मताया गया है जो कि एक जारा सितंबर 2019 तो अब आपको त्यारी स्टार्ट कर देनी हैं टियर टू के लिए तो इस अग्जाम का उसके बारे में बात करेंगे एक्जाम के डियरेशन के अगर बात करें तो तीस मिनट का आपका एक्जाम का डियरेशन रहेगा जिसमें से पचास नंबर के कुशन आएंगे और यह एक्जाम पिन पेपर मोड में होगा अर्थाथ डिस्क्रिप्टिव मोड में और अगर बात करें फ्रेंड्स इसमें क्या क्या आने वाला है तो एक आपका AC राइटिंग रहेगा और एक लेटर या फिर अप्लिकेशन राइटिंग का कोश्चन रहेगा अगर बात करें लेटर की तो वह 200-250 वर्ड में आपको लिखना होगा और लेटर और अप्लेकीशन की बात करें तो वह आपको 500-200 वर्ड की बीच में लिखना होगा और ये जो पेपर होगा वो हिंदी और इंग्लिस दोनों माधिमों में उपलबद रहेगा और आपको बता दूँ फ्रेंट्स यह जो पेपर है कौलिफाइंग नेचर का होगा इसमें आपको 40 से 35% की बीच में मार्क्स लाने होंगे और फ्रेंट्स आपको बता दूँ इसके बाद आपकी मैरिड लिस्ट बनेगी उसमें जो पहला टियर हुआ था इसमें जो आपके मार्क्स आएंगे उस आधर पर आपकी मैरिड लिस्ट बनेगी और अगर दो कंडिडेट ऐसे हैं जिनके नंबर सेम है तो इस एक्जाम के जो मार्क हैं उसको में सामिल किया जाएगा यहाँ पर लिगाओ पेपर 2 के लिए बिल भी यूज तो डिसाइड मेरिट इन केस मोर देन वन कंडिडेट स्कोर इक्वल नॉर्मलाइजड मार्क्स इन पेपर 1 तो फ्रेंट्स यह रही सारी जान करिया तीर 2 से रिलेटेड तो फ्रेंट्स यह वीडियो को कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताईए साथ ही आपके कोई प्रश्न है या फिर कोई सर्जिशन है तो आप वो भी हमें कमेंट करके बदा सकते हैं और साथ ही इस तरह की और भी वीडियो को प्राप्त करने के लिए सबसे पहले प्राप्त करने के लिए गेट योर सलुसन को सब्सक्राइब कीजिए साथ में वेल आइकान प्रेस कीजिए ताक कि हमारा वीडियो आप सबसे पहले देख सकें इस वीडियो को देखने के लिए फ्रेंट्स आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद